दोस्तो पिछले वीडियो में हमने PivotTable की Basic जानकरी सीखी थी और इस वीडियो में हम PivotTable का PivotTable Analyze Tab है उसके अंदर यहां पे हम क्लिक करेंगे तो यहां पे एक विखलप है options का इस पे हम क्लिक करेंगे तो यह PivotTable Options का window open हो जाएगा इसमें कई सारे अलग-अलग टेप है इस वीडियो में हम सिर्फ layout and format टेप के सभी विकल्प के बारे में जानने वाले है जिसमें सीखेंगे कि कैसे ये group अपने आप बनता है यहाँ पे ये सभी मन्त के लिए quarter है तो इसे हम merge करके यहाँ center में लाना हो इस तरह से तो वो कैसे लाते है फिर हम जानेंगे कि यहाँ पे expand हुआ content ये expand button की line में देखे तो थोड़ा नजदिक है तो उसे हमें थोड़ा दूर रखना हो ऐसे तो क्या करना पड़ेगा फिर अगर हम यहाँ पे एक से ज्यादा filter लगाते है तो यहाँ पे एक ही column में सभी filter आ रहे है लेकिन हमें यहाँ पे filter side by side चाहिए कुछ इस तरह से तो कैसे करना है वो जानेंगे अगर हमारे source data में कोई error हो तो वो error यहाँ पे भी दिखाए देगी लेकिन हमें यहाँ पे error की जगः blank या कुछ custom message display करना हो इस तरह से तो वो कैसे करना है वो भी हम सीखने वाले है तो इसी बहुत सारी जानकारी है जो हम आज इस वीडियो में सीखने वाले है तो आईए दोस्तो आप है Mr. Koting के साथ साथ मिलके कुछ नया सीखते हैं दोस्तो वीडियो पार्ट नंबर 52 से हमने pivot table सीखना शुरू किया है दीरे दीरे बहुत ही well planning के साथ और बहुत ही बहतरीन तरीके से हम pivot table के ये सभी option example के साथ सीखने वाले है दोस्तो हमारे ये मानना है कि जब हम pivot table के सभी विकल्ब सीख लेंगे फिर आप data analysis और data represent का काम सुरू कर सकते हो दोस्तो data analysis का काम हो या data represent करने के लिए interactive dashboard तयार करना हो उसके लिए pivot table आना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तो data analysis की job काफी demand में है और demand में रहेगी ही दोस्तो अगर आप computer background से नहीं है फिर भी आप excel के कुछ 4-5 ऐसे tool है जिसको आप सीख लेते हो तो आप बड़ी बड़ी company में data analysis की job कर सकते हो दोस्तो analysis के अलग-अलग सभी tool हम सीखेंगे जिसमें से सबसे जरूरी tool है pivot table तो दोस्तो pivot table का ये option विकल्ब शुरू करने से पहले इस वीडियो को like जरूर से करें क्यूंकि pivot table के सभी विकल्ब example के साथ सरलता से समझ में आ जाए ऐसे वीडियो बनाने में हम बहुत ही मेहनत करते हैं तो ऐसी मेहनत करने के लिए हमें आपका साथ जाईए और आप इस वीडियो को like करके हमें साथ दीजिए जिससे हमें motivation मिलता है तो इस वीडियो को like जरूर से करें और अगर आप हमारी चैनल पर नए हो तो इस चैनल को subscribe कर दीजिए और bell icon on भी कर दीजिए ताकि जब भी नई वीडियो upload हो तो उसका notification आपको मिलता रहा है दोस्तो यहाँ पे हमने Excel के अंदर sample data लिखा हुआ है पहले तो हम हमारा data समझ लेते यहाँ पे order ID है date quarter quarter के अंदर जो data है उसमें quarter 1 quarter 2 यह date कौन से quarter में आ रही है वो यहाँ पे लिखा है फिर यहाँ पे customer का name product की category sub category items quantity price total city country और region यह इतने column दिये है और यहाँ पे control कितने record है वो जानने के लिए हम यहाँ पे selection रखेंगे control की press करेंगे और downside arrow की press करेंगे तो यहाँ पे row number आ रही है 2340 तो यहाँ पे कई सारे record है फिर से हमें पहले cell में जाने के लिए control की press करेंगे और upside arrow की press करेंगे तो पहले cell में हम आ जाएंगे अब ये सभी data के लिए हमें pivot table तयार करना है तो हम क्या करेंगे select all करेंगे जिसकी shortcut की है control A insert में जाएंगे यहाँ पे pivot table पे click करेंगे तो जितना area हमने select किया है वो range यहाँ पे आ जाएगी अब दोस्तों यहाँ पे quarter का field है उसको उठा के हम यहाँ पे rows में रखेंगे और फिर उसके उपर date है उसको भी हम यहाँ पे उठा के quarter का field है उसके नीचे रखेंगे तो देखें दोस्तों यहाँ पे quarter one और उसके अंदर जितने भी date आ रही थी वो सभी date यहाँ पे अपने आप group में आ गई मतलब कि हमारा जो source data है उसमें date इस तरह से दी हुई है जब हमने ये date का fill पाइवोट टेबल के अंदर रखा तो वो month के group में आ गई यहाँ पे हम ये जो plus button है उसमें हम click करेंगे तो ये expand हो जाएगी और इसमें जितनी जितनी date है वो यहाँ पे दिखाई देगी तो यहाँ पे क्या हुआ जो date का fill हमने यहाँ पे रखा था वो अपने आप month के group में आ गया तो यहाँ पे quarter 1 के ये 3 month quarter 2 quarter 3 और quarter 4 सभी quarter के आगे ये button दिया है उसमें हम click करेंगे तो quarter 1 के सभी month है वो quarter 1 के अंदर चली जाएंगे फिर से हमें expand करना हो तो यहाँ पे फिर से हम click करेंगे तो वो expand होके आ जाएंगे अब जो ये region का fill है उसको हम columns में रखेंगे तो यहाँ पे सभी region के नाम अगे और फिर से हम यहाँ पे region को उठा के values में रखेंगे तो हमें यहाँ पे यह मिल जाएगा कि कौन से region में कौन से quarter में कितना cell हुआ है तो यह हमने अलग-अलग fill रखे pivot table बना लिया अब दोस्तो यह जो pivot table का view है वो default view है normal view है इसको हमें classic view में display करना हो तो कैसे करेंगे यहाँ पे pivot table analyze के अंदर यहाँ पे pivot table का option है उस पे हम click करेंगे तो यहाँ पे एक विकलब आ रहा है options का दोस्तो आपके excel में साइड यह options का विकल बाहर ही हो तो वो आपको देख लेना है यहाँ पे हम click करेंगे तो यह pivot table options का window open हो जाएगा जिसमें आपको डिस्पले में जाना है और यहां पर एक विकल्ब है classic pivot table layout तो इसको आपको select कर लेना है फिर ओकी बटन पर click करना है तो देखें दोस्तों आपका जो pivot table है वो classic view में आ गई यहां पर आप देखोगे तो quarter one लिखा है वो यह तीन मंथ के लिए है तो हमें यहां पर यह तीनों cell को merge करके quarter one को यहां पर लिखना है तो उसके लिए क्या करना है पाइवर टेबल में जाएंगे यहां पर options पर click करेंगे center cell with label तो इसको आपको select करना है ओके button पर click करना है तो देखें तो यहां पर यहां पर यह सभी cell merge होके आ गए तो यहां पर यह तीन मंथ है उसके लिए जो quarter one था वो उसके सामने आ गया तो यहां पर यह तीन मंथ के लिए quarter one यह 3 month के लिए quarter 2, इस तरह से ये सभी cell यहाँ पर merge होके आ गए, फिर से हम right click करेंगे Pivotable options में जाएंगे, और यहाँ पर merge and center cell label selection में से निकाल देंगे, वो की button पर click करेंगे, तो फिर से यहाँ पर unmerge हो जाए, अब दोस्तों हमने यहाँ पर Pivotable का classic view अपले गया था, वो हम यहाँ पर निकाल देते हैं, और normal view में ही चले जाते हैं, अब यहाँ पर देखोगे तो यह जो expand का button है उसकी line में हम देखेंगे, तो यहाँ पर जो month लिखा है, वो थोड़े अंदर लिखेंगे, तो हमें क्या करना है, यह month थोड़े और ज्यादा अंदर लिखने है, तो फिर से हम यहाँ पर right click करके, Pivotable Options में चलें जाएंगे, या फिर analyze step के अंदर Pivot Table और यहाँ पर Options पर क्लिक करेंगे, अब दोस्तों यहाँ पर देखोगे, तो when in compact form, indent row label, तो आपको यह जो row label है, उसमें कितना indent रखना है, मतलब कहीं आगे कितनी जगा रखनी है, यहाँ पर one है, मतलब एक character जितनी जगा यहाँ पर आ रही हम यहाँ पर 5 कर देते हैं, तो यहाँ पर क्या होगा, सभी में 5 करेक्टर जितनी जगा आएगी, तो यहाँ पर okay button पर click करेंगे, तो देखें दोस्तों यहाँ पर यह जो सभी मन्त है, वो काफी दूर आ रहे हैं, क्योंकि options के अंदर हमने यहाँ पर 5 करेक्टर की जगा रखने को बोला है, इसलिए, अब यहाँ पर हम 2 कर देते हैं, बटन पर click करेंगे, तो सभी मन्त थोड़े अंदर आ जाएगे, अब दोस्तों यह डेटा के लिए हमें अलग-अलग filter लगाने है, पहले हम यहाँ पर category को select करके filter में रखेंगे, तो यहाँ पर category का field लागया, फिर sub category उसके नीचे रखेंगे, फिर यहाँ पर items का field है, उसका भी हमें filter चाहिए, तो उसको भी select करके हम यहाँ पर sub category के नीचे रख देंगे, यहाँ पर थोड़े इसकी size हम बढ़ा लेते हैं, फिर यहाँ पर city पर भी हमें filter चाहिए country पर भी filter चाहिए तो हमने यहाँ पर क्या किया अलग-अलग कई सारे filter लगाए है अब जितने भी filter हमने यहाँ पर लगाए है वो सभी filter यहाँ पर एक दूसरे के नीचे एक ही line में आ रहा है, मानलो हमें category पर filter लगाना है, तो यहाँ पर हम click करेंगे जो भी category चाहिए वो हम यहाँ पर select करेंगे, ओके button पर click करेंगे तो यहाँ पर सिर्फ वही category के total numbers दिखा रहा है, यहाँ पर हम items पर click करेंगे, यहाँ पर हम कोई एक select करेंगे ओके button पर click करेंगे, तो यहाँ पर जो हमने filter लगाया है उस हिसाब से यहाँ पे number दिखाई देंगे तो अभी क्या हो रहा है यह सभी filter एक दूसरे के नीशे आ रहा है तो हमें यहाँ पे filter side by side जाईए तो कैसे करना है यहाँ पे right click करेंगे pivot table options में जाएंगे दोस्तो धियान रखेगा यह option आप analyze tab में जाके यहाँ पे pivot table पे click करके options का यह विकल पे उस पे आप click करोगे तो वही window यहाँ पे open हो जाएगा अब दोस्तो यहाँ पे एक option है report filter fields per column तो आपको यहाँ पे per column कितने filter जाएए तो हम यहाँ पे करेंगे हमें per column दो ही filter चाहिए बाकी के filter कहाँ पे आना चाहिए बाकी के filter side में आना चाहिए तो हम यहाँ पे 2 रखेंगे ok button पे click करेंगे दीखे दोस्तो दो filter यहाँ पे फिर एक ही filter बचा तो वो यहाँ पे आ गया आब अरहें फिर city तो वहां पे आ रहें तो यह जो order है यहां पे जिस तरह ट्प टू बॉटम ही आ रहे हैं हमने एक पर यहाँ पौल्मम में दो फिल्टर लगए है, इसलिए बाकी के फिल्टर दूसरी कॉलम में जा रहे है, वहां पर भी टॉभ्टू बॉटम का ही order है, तो यहां पर down then over है, उस पर click करके आपको over then down option select करना है, बटन पर click करेंगे, तो दीखें दोस्तों, यहां पर जो order है, वो side by side हो गया, यहां पर category, sub category, items, city और country, तो जिस order में और जिस तरह से आपको filter चाहिए, वो आप यहां पर रख सकता हो, फिर से हम options में चले जाते है, यहां पर over then down किया, तो यहां पर option क्या हो गया, एक row में आपको कितने filter चाहिए, तो हमने यहां पर दो select किया है, अगर हम यहाँ पे down then over option select करेंगे तो यहाँ पे filter fields per column आ गया मतलब कि एक column में आपको कितने filter जाएगे तो आपको यह थोड़ा यहाँ पे धियान रखना है अब दोस्तो इसको हम close कर देते हैं फिर से हम हमारी excel sheet में चले जाते हैं यहाँ पे फिर से हम पूरा source data select कर लेते हैं फिर से हम insert में जाएंगे, pivot table पे जाएंगे और हम यहाँ पे यही excel sheet में अब नया pivot table create करेंगे तो existing sheet का option select करेंगे और यहाँ पे हम select करेंगे यह cell जहाँ पे हमें pivot table तैयार करना है बटन पे click करेंगे, तो देखें तो यहाँ पे pivot table का area आ गया अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसकी size थोड़ी हम ज्यादा कर देते हैं यहाँ पे region लेंगे, और यहाँ पे हम सभी region में total कितनी amount का sell हुआ है वो हम values में रखेंगे, ताकि यहाँ पे total आ जाए अब दोस्तों कई बार क्या होता है, यहाँ पे यह जो source data है, उसमें कई बार error होती है मानलो हम यहाँ पे करेंगे, equal to price divided by zero, enter की press करेंगे तो देखें तो यहाँ पे Excel यह errors हो कर रहा है तो अब हम यहाँ पे हमारे pivot table में जाएंगे, pivot table analyze में जाएंगे और यहाँ पे इसको हम एक बार refresh कर देते है तो देखें तो यहाँ पे यह जो record है, वो Asia region में है जिसमें error दिखाई दे रही है, तो वो error यहाँ पर भी आ रही है तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पे error display नहीं करना है जहाँ पर भी error हो, वो cell blank रहना चाहिए, उसमें कुछ भी आना नहीं चाहिए तो हम क्या करेंगे, इस पे right click करके options में चले जाते है और यहाँ पे एक विकलब है, for error values show तो इसको हम select करेंगे, अगर आपको जहाँ जहाँ पे error हो, उसमें blank ही आना चाहिए तो यहाँ पे blank छोट दीजिए, okay button पे click करेंगे, तो यहाँ पे error अब नहीं दिखाए देरी, blank आ रहा है अगर आपको यहाँ पे कोई error message display करना हो, तो फिर से हम options का window open करेंगे, right click करेंगे, options में चले जाएंगे और यहाँ पे हम error लिख देंगे, something wrong और okay button पे click करेंगे, तो देखें दोस्तों अब यहाँ पे जो हमने error type की हुई है, वो यहाँ पे आ रही है अब फिर से दोस्तों हम यहाँ पे सही total लगा देते है, equal to करेंगे, price को multiply करेंगे quantity से, enter की press करेंगे, यहाँ पे power table पे click करेंगे, analyze में जाके इसको एक बार refresh कर देंगे, तो यहाँ पे आप सही तरीके से आ रहा है अब दोस्तों यहाँ से हम region को निकल देते हैं, अब दोस्तों यह सभी region में से एक region है, Europe slash area, तो यह जो region है उसमें कहीं पर भी total नहीं दिया हुआ है, ऐसा हमारे पास data है, तो फिर से हम यह region को select करके rose में रखेंगे, और यहाँ पे हम देखेंगे, तो Europe public Asia का जो region है, उसके स एक option है, for empty cell show, तो यहाँ पर अभी select ही है, empty cell के लिए यहाँ पर empty ही रखा है, कुछ नहीं display होना चाहिए, लेकिन हम ही यहाँ यहाँ पर message display करना है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे no data available, okay button पर click करेंगे, तो अब दिखें दोस्तों यहाँ पर जो हमने message लिखा था, वो यहाँ पर display हो रहा है, तो blank cell के लिए भी आप custom message display कर सकते हो, अगर आपको blank ही रखना है, तो options में जाके यहाँ पर जो message हमने type किया था, वो सब हम निकाल देंगे, okay button पर click करेंगे, तो यहाँ पर अब यह blank आ रहा है, अब दोस्तों region को हम filter में लगा देते हैं, और यहाँ पर हम rows म अलग-अलग name रख लेंगे, और यहाँ पर region में हम filter लगाएंगे, Asia, okay button पर click करेंगे, तो यह सिर्फ Asia के नाम ही आ रहा है, तो अब दोस्तों यहाँ पर आप थोड़ा observe करेंगे, तो हमने यहाँ पर Asia रखा, अब हम यहाँ पर दूसरा कोई filter लगाएंगे, Europe, okay button पर click तो देखें तो यहाँ पर जो एक column की width है, वो कम ज्यादा हो रही है, जब हम यहाँ पर दूसरा कोई region select करके, okay button पर click करेंगे, तो देखें तो यह column की size कम होगे, तो यह column की size auto width में है, मतलब कि यहाँ पर जो content लिखा हुआ है, उसके हिसाब से यह column की width कम या ज्यादा हो र तो देखें तो यह column की width है, वो बहुत ही ज्यादा बढ़ गई, यहाँ पर हम scroll करके नीचे जाएंगे, तो देखें तो यहाँ पर यह नाम आ रहा है, जिसकी column की width ज्यादा है, फिर से हम उपर जाएंगे, यहाँ पर दूसरा कोई region select करेंगे, यूरोप, okay button पर click करेंगे, तो यह size कम हो गई, तो इस तरह से यह column की width कम यह ज्यादा हो रही, तो जब हम कोई dashboard बनाते हैं, तो उसमें यह थोड़ा दिकत वाला हो जाता है, तो column की width है, वो कम यह ज्यादा नहीं होनी चाहिए, उसकी size fix ही रहनी चाहिए, तो आप क्या कर सकते हैं, इस पर right click करेंगे, options में चले जाएंगे, यहाँ पे दोस्तो, option है, auto fit column width on update, तो यह आपको selection में से निकल देना है, okay button पे click करेंगे, अब यहाँ पे आप कोई भी region select करोगे, तो भी यहाँ पे column की width उतनी ही रहेगी, यहाँ पे column की width change नहीं होगी, तो column की width जब आपको fix करनी हो, update होने पर कम यह ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ऐसा करना हो, तो आपको क्या करना है, options में जाके, यहाँ पे यह जो auto fit column width का option है, उसको selection में से निकल देना है, अभी के लिए इसको हम select ही रखेंगे, okay button पे click करेंगे, अब दोस्तो यहाँ पे हम select करेंगे, Asia, okay button पे click करेंगे, अब यहाँ Alan Grant का जो नाम है, उसको हम थोड़ा format कर देते हैं, home में जाएंगे, यहाँ पे उसका color red कर देंगे, background color yellow कर देंगे, तो हमने क्या किया कि इसको यहाँ पे format कर दिया, अब हम हमारा जो source data है, उसमें कुछ हम थोड़ा changes करेंगे, और फिर से हम यहाँ पे pivot table में आएंगे, यहा भी निकल जाने जाएंगे, तो उसके लिए क्या करना है, यहाँ पे right click करेंगे, pivot table के options में जाएंगे, और यहाँ पे आखरी option है, preserve cell formatting on update, इसको selection में से निकाल देंगे, ok button में click करेंगे, तो यहाँ पे देखेंगे, जब भी source data update होगा, तो यहाँ से format निकल जाएगा, लोड़ा formatting कर देते है, फिर से हम pivot table analyze में चले जाते है, और यहाँ पे हम कुछ update कर देते है, यहाँ पे हम number लिखेंगे, 90, तो यह update हो गया, यहाँ पे फिर से आ जाते है, और pivot table को refresh करेंगे, तो देखें तो यहाँ पे जो हमने format दिया था, वो निकल गए, क्योंकि यहाँ source data में update हुआ, इसलिए, फिर से हम दोस्तों इसको format कर देते है, red color red करेंगे, background color yellow करेंगे, फिर से pivot table analyze में चले जाएंगे, यहाँ पे अभी दोस्तों हमने कोई भी source data में changes नहीं किया है, फिर भी अगर आप यहाँ पे एक बार refresh कर लेता हो, तो भी यहाँ से format निकल जाएग और यहाँ पे आपको preserve self formatting on update उसको आपको select रखना है, ओके button पे click करना है, अब हम इसको फिर से select करेंगे, formatting कर देंगे, फिर से हम analyze में जाएंगे, यहाँ पे कितनी व्यार भी आप refresh कर लो, यह format नहीं निकलेगा, तो यह सभी विकल्प थे दोस्तों, pivot table analyze के अंदर, यहाँ पे pivot table और उसके अंदर options के, यह सभी option हमने दोस्तों detail में सीखे है, उसके आप practice कर लीजिए, practice करने के लिए यह sample content की excel file और कौन सी exercise करनी है, उसकी pdf file, दोनों की link हमने इस video के description में दे दी है, तो वहाँ से download कर लीजिए, और यह topic की सही तरीके से practice कर लीजिए, next video में दोस्त मिलते हैं दोस्तों next video में, बहुत बहुत धन्यवाद, thank you